हाल ही में research institute of India and UK ने मिलकर एक रिपोर्ट दी है, जिसमें मोबाइल फ़ोन के ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से एक दिमाग में इंसुला नामक जगह होती है, इंसुला नामक एक जगह होती है, जिसका काम क्या होता है, मनुष्य की संवेदनाएँ, उसकी सहानुभूति है या बच्चों में या वयस्क में कितनी दया भाव है, उन सभी को पैदा करता है। तो इसी मोबाइल फ़ोन के द्वारा टैबलेट, पीसी के अधिक इस्तेमाल से इस इंसुला हिस्से को सर्वाधिक नुकसान पहुंच रहा है। आप सभी का VIGYAN CLASSES में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम थोड़ा अलग से एक टॉपिक पढ़ेंगे। ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए है जो ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं या अपना अधिक से अधिक टाइम मोबाइल पे, लैपटॉप पे, पीसी पे बिता रहे हैं। तो ध्यान से देखिए, आज पूरा वीडियो देखिएगा। हम सभी जानते हैं कि ऑनलाइन स्टडी का फ़ायदा बहुत मिल रहा है हमें, लेकिन हमें इसके नुकसान भी बहुत सारे मिल रहे हैं। आज हमें वो परिणाम नज़र नहीं आ रहे, लेकिन आने वाले समय में आपको परिणाम देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो इस व्यसन के अधिक इस्तेमाल के कारण हमारे जीवन में क्या-क्या प्रभाव पड़ रहे हैं या बच्चों के भविष्य के साथ में क्या-क्या इसका दुष्प्रभाव पड़ेगा, इस विषय में आज हम चर्चा करेंगे। तो पहले हम इसके कारणों को जानेंगे कि ऑनलाइन स्टडीज़ करने से हमें क्या-क्या नुकसान हो रहे हैं, और लास्ट में फिर हम वीडियो के लास्ट में हम फिर हम देखेंगे किस प्रकार से हम इन प्रभावों को कम से कम कर सकते हैं। तो मैं स्टार्ट करता हूँ एक एग्जाम्पल के साथ में। अब जब बात बच्चों के भविष्य की हो रही है, उनके द्वारा जो मोबाइल चलाए जा रहे हैं, पीसी चला रहे हैं, टैबलेट चला रहे हैं, उनकी हो रही है, तो हम इसमें एक नाम जोड़ना चाहते हैं। हम सभी जानते हैं कि सबसे बड़ी कंपनी है एप्पल कंपनी का नाम आप सभी ने सुना होगा, और हम सभी की एक इच्छा होती है कि हमारे पास में एक एप्पल का फ़ोन ज़रूर हो। तो उसके जो मालिक हैं, जिनका नाम स्टीव जॉब्स है, उन्होंने एक इंटरव्यू में अपनी एक बात बताई थी और उन्होंने एक बहुत बड़ा खुलासा किया था कि उन्होंने अपने बच्चों को लगभग 16 वर्ष की उम्र तक, स्टीव जॉब ने अपने बच्चों को 16 वर्ष की आयु तक मोबाइल या टैबलेट को टच तक नहीं करने दिया या उनको हाथ तक नहीं लगाने दिया। अब आप इसका जवाब सुनकर हैरान हो जाएंगे इस बात के लिए। उन्होंने खुद एक बात बताई थी कि मैंने एक एप्पल नामक राक्षस बनाया है, मैंने एक एप्पल नामक राक्षस बनाया है और मैं जानता हूँ कि इस राक्षस के द्वारा मेरे बच्चों को कितना नुकसान पहुँच सकता है। तो अब आप सोच सकते हैं इस बात के लिए कि जब इतनी बड़ी कंपनी का मालिक अपने मोबाइल के दुष्परिणाम से अपने बच्चों को बचा रहा है, तो आप और हम कहाँ से रह गए। काम की बात करते हैं। आजकल ऑनलाइन लर्निंग बहुत ज़्यादा चल रही है और मैं इसके विरोध में बिल्कुल भी नहीं हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसका कम से कम दुष्प्रभाव बच्चों पे, यानी कि सीधी सीधी बात यह हो गई, यानी कि सीधी सीधी बात यही है कि हमारी पढ़ाई भी चलती रहे और उस वजह से हमारे बच्चों के भविष्य के ऊपर उनके शारीरिक मानसिक तौर पे उनका स्वास्थ्य खराब नहीं हो। इस श्रेणी में सबसे ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं वर्ष 3 से लेकर 14 वर्ष तक के बालक, जो तकनीकी की मदद से घर बैठे अभी लॉकडाउन में पढ़ रहे हैं। देखिए, ऑनलाइन स्टडी का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि हमारे बच्चों की स्टडी लगातार रहती है और हमें ऐसा लग रहा है कि अभी सब कुछ ठीक चल रहा है। लेकिन मैं एक बात आपको बता दूं कि इसके आपको दूरगामी यानी कि आपको लंबे समय बाद में फ़ायदे भी मिलेंगे लेकिन इसके नुकसान भी आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगे। मैं आपको नुकसान बता के डराने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको सजग कर रहा हूँ। हम सभी इस बात से तो पूर्णतः सहमत होंगे, सारे पेरेंट्स सहमत हैं, बच्चे भी पेरेंट सब सहमत है कि जो पढ़ाई हम क्लासरूम में कर सकते हैं या ऑफलाइन तरीके से हम समझ सकते हैं उसका कोई तोड़ नहीं है, यानी उसकी जगह ऑनलाइन एजुकेशन नहीं ले सकता। और अब हमारी मजबूरी ये हो गई, समय की आवश्यकता कहें या हमें ज़रूरत कहें कि हमें ऑनलाइन माध्यम से बच्चों को पढ़ाना पड़ रहा है। तो इसकी खूबियाँ तो बहुत है, लेकिन हमें इसकी आज के वीडियो में हम क्या करेंगे, इसकी कमियों के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो देखो शुरुआत करते हैं, bachho ko Mobile, लैपटॉप या टैबलेट से हमें क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। वीडियो थोड़ा लंबा बन सकता है, लेकिन उम्मीद है आपको इससे बहुत फ़ायदा मिलेगा। देखिए बच्चों, सबसे पहले तो सबसे बड़ा नुकसान तो यही है कि online classes से या ऑनलाइन में जो बच्चे पढ़ते हैं उनका टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है, उनका टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। अगला पॉइंट है, मान लीजिए ऑनलाइन के लिए हमें एक अच्छा सा नेटवर्क भी चाहिए। अब हमारे देश में क्या हर जगह अच्छा नेटवर्क मिले ये पॉसिबल भी नहीं है। कभी आवाज़ आ रही है टीचर की, कभी नहीं आ रही है, कभी दिखाई नहीं दे रहा। तो इससे क्या होता है कि बच्चों में इरिटेशन में उपस्थित हो जाता है, यानी कि बच्चे पढ़ाई से बोरियत महसूस करने लग जाते हैं। या मैं सीधा-सीधा बोलूँ कि ऑनलाइन एजुकेशन में जो टीचर और स्टूडेंट के बीच में जो आई कांटेक्ट होता है वो बरकरार नहीं होता है। ठीक है, अगला है, मान लीजिए कभी-कभी जब आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बच्चे पढ़ रहे हैं तो उनके में बीच-बीच में जो नोटिफिकेशन आते रहते हैं, यानी जो बीच-बीच में जो अलर्ट आते रहते हैं, वो भी बच्चों का पढ़ाई से ध्यान भटकाते हैं। और दूसरी बात, अगर मान लीजिए कोई अनपेड है, यानी कि उसमें जो अगर ऐड वगैरह आ रहे हैं, जैसे यूट्यूब वगैरह पर बीच-बीच में ऐड आते रहते हैं, तो उनसे भी बच्चों की पढ़ाई में बहुत नुकसान पहुंच रहा है। हम बात कर रहे हैं अपने तीन से चौदह पंद्रह साल के बच्चों की बात कर रहे हैं, हम बड़े बच्चों की बात नहीं कर रहे जो कंपटीशन लेवल की तैयारी कर रहे हैं। अगला बात हमारे को देखने में मिली है कि जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं वो मोबाइल के आदी हो जाते हैं, यानी कि उनको खाना पीना घूमना फिरना सब कुछ मोबाइल के साथ में होता है। हम चाह रहे थे कि हमारा भला हो और हमें इस चीज़ का दुष्परिणाम भी देखने को धीरे-धीरे मिल रहा है। अब इस कारण बहुत सारी ऐसी बीमारियां आ रही है जो डॉक्टर्स खुद बता रहे हैं कि हमने इतने केसेज पहली बार देखे हैं, इतनी ज़्यादा संख्या में बीमारियां आ रही हैं। तो मैं कुछ बीमारियां हैं, पाँच दस बीमारियां हैं जिनका अब आज मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखो, पहली बीमारी, सबसे बड़ी बीमारी आ रही है बच्चों में, Mobile addiction. अब Mobile addiction यानी किसी चीज़ की लत लग जाना। अब ये भी एक शराब की तरह ही है, यह बड़ों और बच्चों सभी में हो रही है, लेकिन इसका नुकसान ज़्यादा बच्चों को हो रहा है। कहने का मतलब मैं आपको एक बात बताऊं, एडिक्शन का मतलब आप खुद चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास में मोबाइल है, आपके पास में टैबलेट है, पीसी है, अगर आप हर पंद्रह बीस मिनट से अगर आप मोबाइल को बेवजह चेक कर रहे हैं कि भाई मेरा कोई कॉल तो नहीं रह गया, कोई मेरा मैसेज तो नहीं रह गया, तो आप समझ जाना कि आप इस Mobile addiction नामक नई बीमारी के शिकार हो चुके हैं। ठीक है, सबसे बड़ी बीमारी तो हमें यही देखने को मिल रही है। दूसरी बीमारी है इंसोमेनिया। बच्चों में सबसे ज़्यादा इंसोमेनिया के केस आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनका जो स्क्रीन टाइम है वो छः से सात घंटे तक बढ़ गया।
हम चाहते हैं कि बच्चों को मोबाइल से दूर करें, लेकिन अब हमारी भी मजबूरी होगी, पेरेंट्स की मजबूरी होगी कि बच्चों को मोबाइल देना ज़रूरी समझ रहे हैं। लेकिन अब इसका हमें दुष्परिणाम भी आगे मिल रहा है। तो सबसे बड़ी बीमारी आ रही है आजकल इंसोमेनिया। इंसोमेनिया का मतलब कि जो बच्चा आठ घंटे सो रहा था, आज वो पाँच छः घंटे नहीं सो रहा है। रात को भी उठ उठ के मोबाइल देख रहा है और आप उसको मना भी नहीं कर सकते। नींद में खलल कहें या नींद कम आ रही है, या अगर इंसोमेनिया की स्टेज ज़्यादा बढ़ जाती है तो क्या होता है, बच्चों को नींद ही आना बंद हो रही है। अगला है, मोबाइल के ज़्यादा प्रयोग से बच्चों में वायरल इन्फेक्शन बढ़ रहा है। सीधा सीधा बात क्या हो गया, अगर मोबाइल को ज़्यादा टच करेंगे तो उनमें इन्फेक्शन का खतरा भी बढ़ रहा है और इससे क्या हो रहा है, इनकी इम्यूनिटी पावर है जो घट रही है। अगली बात करूँ मैं कि हाइपरटेंशन, स्ट्रेस, ऐसी चीज़ें हैं जो बच्चों के लिए कोई मतलब ही नहीं हो, लेकिन ये बीमारी भी आजकल देखने को आ रही है। हाइपरटेंशन और स्ट्रेस के कारण बच्चे छोटे छोटे बच्चे ऐसे चिड़चिड़े हो रहे हैं, ज़रा ज़रा सी बात पे झगड़ा कर रहे हैं, ठीक है। अब आप ही सोचिए, अगर अब हम पाँच छः घंटा के लिए मोबाइल चलाएंगे, टैबलेट चलाएंगे, पीसी चलाएंगे और एक ही जगह हमें बैठा रहकर उसको पढ़ना पड़ता है, देखना पड़ता है, तो उस कारण क्या हो रहा है, बच्चों में फिंगर पेन हो रहा है, थंब पेन हो रहा है, शोल्डर पेन हो रहा है। तो होगा ही इसमें क्या है, इस चीज़ को अगर अपन आवश्यकता ज़्यादा पढ़ रहे हैं तो हम उस चीज़ को आज नहीं देख रहे, लेकिन आने वाले समय में आपको ये ज़रूर दिखाई देगा। अब उसके बाद में सबसे बड़ी समस्या हमें को देखने को क्या मिल रही है, मायोपिया। बच्चों में सबसे ज़्यादा मायोपिया के केस बढ़ रहे हैं। मायोपिया का मतलब मैं आपको सीधी शब्दों में बताऊं कि मान लीजिए कोई चमकती स्क्रीन है, उसको अगर आप लंबे समय तक नज़र टिकाए रखते हैं, ठीक है, या लंबे समय तक आप उस चमकती स्क्रीन को आप देख रहे हैं, तो उनको ये मायोपिया की बीमारी हो रही है। इसमें सीधा सीधा क्या है कि बच्चे को धुंधलापन दिखाई देता है या उनको दिखाई देने में परेशानी हो रही है। और ये किन को ज़्यादा हो रहा है, जिनकी आयु पाँच वर्ष से बारह वर्ष के बीच में है, उनके ऊपर इसका दुष्प्रभाव ज़्यादा पड़ रहा है। अब देखो, बीमारियों की बात करूँ तो और भी बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जो अभी हमें पता नहीं है। जैसे मान लीजिए सिर दर्द हो गया, डाइजेशन ख़राब हो गया, सामाजिक संस्कार नहीं मिल रहे बच्चों के, आंखें बारी है, चश्मे का नंबर बढ़ रहा है, या किसी न किसी बात पे किसी की मतलब झगड़ा हो गया, गुस्सा हो रहे हैं। और साथ में मैं बताऊँ आपको, मान लीजिए घर पे कोई मेहमान आ गया, पारिवारिक रिश्तेदार आ गए, अब बच्चा मोबाइल के एडिक्ट हो गया तो उसको पता ही नहीं कि कौन रिश्तेदार आ रहा है कौन नहीं जा रहा है। घर के बड़े बुजुर्गों से प्यार से बात करनी है, उनके चरण स्पर्श करना है, उनके साथ में बातचीत करनी है, वो सारी चीज़ें हमारी धीरे धीरे इस मोबाइल एडिक्शन की वजह से कम होती जा रही है। मैं ऐसे नहीं बोल रहा कि सारे ही इसके नुकसान ही नुकसान है, नहीं, इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जो नुकसान है आज हमें उसको स्वीकार करना ही पड़ेगा। अब मैं इसको शॉर्ट में बताऊं तो ऐसा बता सकता हूं कि डॉक्टर की रिसर्च टीम खुद इस बात को मान रही है कि अगर जो बच्चे हैं अगर दो घंटे से ज़्यादा किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के पास में रहते हैं, मैं एक बात बताऊं, मैं नहीं बता रहा, सारा सब कुछ रिसर्च बता रही है, और आप खुद यूट्यूब पे के बजाय आप गूगल पे सर्च करना, जो उनके ओरिजिनल पेज लिंक है उनमें आपको स्टडी देखने को मिल जाएगी। तो डॉक्टर खुद इस बात के लिए स्टडी करके बता रहे हैं कि अगर जो दो घंटे से ज़्यादा डेली में, दिन में अगर दो घंटे से ज़्यादा, चौबीस घंटे में अगर दो घंटे से ज़्यादा मोबाइल, लैपटॉप या इलेक्ट्रॉनिक आइटम चला रहे हैं तो उनके बच्चों के जो स्वास्थ्य है, शारीरिक स्वास्थ्य, जैसे उनकी लंबाई होगी, कद काठी होगी, उनका रंग रूप हो गया, वो हो गया, या मोटापा देख लीजिए, मानसिक स्वास्थ्य में जैसे याददाश्त हो गई, या कोई चीज़ें लेट तक याद हो रही है, या कहीं किसी चीज़ को, किताब को, पेन को कहीं रख लिया और फिर घर पे झगड़ा कर रहे हैं कि हमारी मम्मी आपने कहाँ फेंक दी, यानी कि सीधा मतलब कि वस्तुओं को ही रख कर भी भूल रहे हैं। तो ये सारी बीमारियाँ आज हमें इतनी दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन बाद में धीरे धीरे आपको देखने को मिल सकती है। तो इस प्रकार से हमें ये थोड़ा ऑनलाइन टीचिंग का हमारे बच्चों के ऊपर तो दुष्प्रभाव हमें दिखाई दे रहा है। अब कहेंगे कि हम थोड़ा इसका प्रभाव कम कैसे करें, तो देखो प्रभाव कम करने के लिए एक तो सभी पेरेंट्स को अपने जो मोबाइल है उसमें एक गूगल कंपनी का एक ऐप है, digital wellbeing and parent control app है। मैं आपको इसको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये गूगल का खुद का ये ऐप ऐसा है जो आपके बच्चे के ऊपर पूरी नज़र रखेगा कि बच्चे ने क्या-क्या आज मोबाइल में चलाया है या उसने आज कितने घंटे पढ़ाई की है, जो भी कुछ है आप उसको मॉनिटर कर सकते हैं। दूसरी बात है, देखो अपने आसपास में अगर कोई टीचर है तो उसको आप रिक्वेस्ट करके आप घर पे बुलाइए उसको, क्योंकि देखो ऐसी बीमारी ऐसी चल रही है कि हम बाहर कहीं भेज नहीं सकते और जान का जोखिम या स्वास्थ्य का जोखिम भी ज़्यादा है। तो जहाँ तक हो सके और संभव हो तो अपने प्राइवेट ट्यूशन के लिए आप घर पे बुलाइए टीचर को, ताकि वो अपने आसपास के बच्चों को आराम से पढ़ा सके, ठीक है। और दूसरा, अगर टीचर खुद आएगा तो बच्चों का क्या ऑनलाइन एजुकेशन का जो बोझ है वो धीरे धीरे उसको कम करना है। और अब हमें सोशल डिस्टेंसिंग का भी ध्यान रखना है, क्योंकि बीमारी तो पता नहीं कब तक चलेगी। तीसरा है, एक बात हमेशा याद रखिएगा, ऑनलाइन टीचिंग एक विकल्प है, अनिवार्य नहीं हो सकता कभी भी। कभी भी आप ऑफलाइन टीचिंग की आप इसमें जगह नहीं ले सकते हैं। अब अगले बचाव की बात करूँ तो रात के समय आपको मोबाइल बच्चों को देना ही नहीं है, यानी कि छः सात बजे शाम हो जाती है, उसके बाद में आपको मोबाइल को देना ही नहीं है, चाहे कितनी उनकी अर्जेंट क्लास लग रही हो कि नहीं बच्चा आज नहीं, दिन में देना, एक फिक्स टाइम दो, उसी टाइम में आप उसको पढ़ना है। और आपको भी ध्यान रखना है इस बात का कि रात को जो मोबाइल का नेट है उसको बंद करें और उसको साइलेंट रखें। क्यों? क्योंकि अगर आप मोबाइल नेट चलाएंगे तो बच्चे का भी फिर ध्यान उधर चला जाता है। अगला बात है, हमें बच्चों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा घुल मिल के रहना है, ताकि उनके ऊपर जो दिमाग के ऊपर जो अलग से जो स्ट्रेस पड़ रहा है उसको हम रिलीज़ कर। और एक मेरी बात और रिक्वेस्ट आपसे कि जो अपने बच्चों को मोबाइल दे रहे हैं, टैबलेट पीसी दे रहे हैं, उनको कम से कम आपको डेढ़ फीट की दूरी रखनी है मोबाइल की, कम से कम एक से डेढ़ फीट तो आपको रखना ही है दूरी को। मैं तो मानता हूँ डेढ़ फीट तो आप उनकी दूरी रखो ही उनकी, ताकि उनकी आंखों के ऊपर दुष्प्रभाव कम पड़ सके। एक बात और बताऊँ मैं आपको, कि बार बार बच्चों को मोबाइल नहीं दें कब, और बच्चों को एक बात ज़रूर समझा दें कि बेटा मोबाइल के जो कैलकुलेटर होता है उसका आपको बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना। किसी भी गणितीय गणना के लिए, मैथ के सवालों को सोल्व करने के लिए आपको कैलकुलेटर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। और सप्ताह में एक दो दिन ऐसा कीजिए, आप एक दिन तो ज़रूर मनाइए कि उस दिन तो आपको मोबाइल फ्री डे ही मनाना है, यानी उस दिन तो चाहे कितनी अर्जेंट क्लास लगे कुछ भी हो, मोबाइल तो आपको देना ही नहीं है। अब मैंने जो आपको इतनी बातें बताई है वो मेरे खुद के विचार है, हो सकता है आपके विचार अलग हों, ठीक है, क्योंकि सभी के अपने अपने स्वभाव है, अपने अपने विचार है। मैं पूरी तरह ये बात स्पष्ट कर दूं कि मैं ऑनलाइन एजुकेशन के ख़िलाफ़ बिल्कुल भी नहीं हूं, ठीक है। मैं खुद आपको ऑनलाइन तरीके से मैसेज पहुंचा रहा हूं, ये वीडियो पहुंचा रहा हूं, तो मैं उसके ख़िलाफ़ बिल्कुल भी नहीं हूं। लेकिन जो मैंने पिछले सात आठ साल से जो ट्यूशन पढ़ा रहा हूँ उसमें मैंने अनुभव देखा है और पेरेंट्स खुद बता रहे हैं कि देखो ऐसी कंडीशन हमारे बच्चों के साथ में आ रही है, तब मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। और आपके कोई भी और कोई आपको डाउट लग रहा है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए नीचे वीडियो में। आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।